रादे रादे फ्रेंड्स तुकाना के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है और आज मेरे सोल दिन के वृत में मैंने बनाए ये टोस्ट और वाकई में ये बड़े ही टेस्टी और क्रिस्पी थे तो चलिए बनाते हैं कि यह मैंने चार आलो ले लिए हैं और इनको थोड़ा सब बार करने के लिए रख दिया है अब भी दर दूसरी तरफ मैंने गैस के ऊपर एक रहा है और उब हैने गरिस्ट इतना पानी को हम में बार करना है तो इसके अंदर हम थोड़ा सब आइड करेंगे पर ऑईल एड़ करने के बाद मैंने यहाँ पे नमक अद्रक और जो मेरा मसाला जो मैं हर बार बताती हूँ रद के उसमें डालने के लिए वही वाला मैंने मसाला ले लिया है और इसको अच्छे से पानी के मिक्स कर देंगे और फिर पानी को बॉयल आने देंगे जब तक पान मैंने थोड़ी से मौंगफली को इस तरीके से पीस करके ले लिया है और इसको भी पानी में आड़ कर देंगे जो मारा पानी था वो भी बॉयल होना स्टार्ट हो गया अगर आप चाहो तो इसमें हरी मिर्च बगएरा भी आड़ कर सकते हो मैंने थोड़ा सा इसके अंदर र माठना रह जाए इसको मिक्स करने में बड़ाई टाइम लगता है क्योंकि पानी में जाते ही ऐसे गोले से बन जाते हैं अब हमें इसको अच्छे से चला करके मिक्स कर लेना है और आप देख सकते हो मिक्स करते करते यह इस तरीके का जैसे पकता है ना चावल तो उस तरीके और मैश करके फिर यह जो हमारा आलू वाला मिक्षर है इसको भी हम अपने मसाले के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो अभी हमारा मसाला है यह बन के त्यार हो गया है तो इसे अब एक तेल लगे हुए थाली के अंदर निकाल लेंगे तेल यहां पे मैं मुंफिली व हिसाब का और फिर इसको हम एक गंटे के लिए छोड़ देंगे सेट होने के लिए आप इस मिक्षर को दिन में बना के रख सकते हो और फिर जब खाने का अदमन करे उस ट्राइम इसको फ्राइब करो और खालो तो अब जो हमारा मिक्षर था वह अच्छे से सट हो गया है तो अब मैं इसको कट कर लूँगी कट इसको वैसे जैसे हम बर्फी को कट करते हैं बिल्कुल वैसे ही कट करना है लेकिन थोड़ा चोड़ा और फिर उसको भी हम जो स्कॉयर पीसी आएंगे उनको सेंटर में से कट करके सरीकेकल से जो टोस्ट वाला शेप होता है ना वो दे द पतला नहीं है बिल्कुल मतलब मेडियम साइस का है क्योंकि अगर बहुत सा दपतला होगा हमें से फ्राइब करेंगे तो यह तूट जाएंगे इसलिए इनको इतना मोटा होना तो जरूरी है तो अब साथ के साथ मैंने जो यह पैन था वो भी गैस के उपर दिया है और यह म इसपे चार से पांच पीस जो है तवे के ऊपर रख देंगे फिर तीन से चार मिनट इसको एक साइड से पकने देंगे अच्छे से और जब यह एक साइड से थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तो फिर हम इसको फिलिप करके दूसरी साइड पलट देंगे और देख सकते हैं आ पूपल करा रहे होने तक सेक लिंग अच्छे से एक साइड से हो गया है दूसरी साइड कम से चार मिनट एक तरफ लगते हैं तो दूसरी तरफ भी उसको तीन से चार मिनट तक हमें सेकना है यह मैंने साइड में जो छोटे वाले पीस थे वो भी रख दिये थे और अब हमारे तोस्ट न सारे वो बन करके त्यार हो गए है और आप देख सकते हो कितने यमी लग रहे हैं अब धनिया था नहीं इसलिए मैंने सिंपल टमाटर की चटनी बना ली है आपके पास धनिया पुदीना हो तो धनिया पुदीने की चटनी बना ले और अगर मेरी रेस्पी सब्सक्राइब करें जो है मिलते रहें सुखाव भी और इंजॉय करो